असलाम लेकूम मैं उम्मीद करती हूं आप सब खेरियत से होंगे आज मैं आप से शेयर करूंगी बिना अंडे की कॉफ्तों की रेसिपी इसके लिए हमने वान केची कीमा लिया है और वान टीस्पून अदरक लसन का पेस्ट और वान टीस्पून पिसावा प्याज उसका पानी हमने अच्छी तरह ने चोड़ लिया है और अब हम इसमें एड़ करेंगे हाफ टीस्पून गरम मसाला पीसा वजीरा और साबत धनिया वन टीस्पून वन पिंच हल्दी नमक और रचली आप अपने टेस के मताबिक आड़ कर सकते हैं और उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे हाफ टीस्पून पिस्यूवी सबस मिर्चे थुरा सा सबस्थन या एड़ करेंगे और आप अपने टेस के मताबिक पदी ना भी एड़ कर सकते हैं अब हम वन टेबल स्पून बेसन लेंगे और इसको फ्राइंग पैन में रोस्ट कर लेंगे और बाद में बेसन को कीमे में एड़ कर लेंगे अब इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इस मैरिनेट कीमे को हम आदे घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे आदा घंटा हो चका है अब हम अपने हर्तों के ओपर ओयल या पानी रगा के कीमे की छचचचचचचचचचचचच बॉल बना लेंगे यहाँ पर हम ने दो अदद कटे हुए प्यास लिये हैं और उनको कराही मेड़ करके ब्राउन कर लिये हैं अब हम इसमें वन टेबल स्पून लसन का पेस्ट आट करेंगे और इसको दो से तीन मिनद के लिए पकाएंगे घीमिक के हमारे बॉर्ड तियार हो चुके हैं ब्राउन की अवे प्यास और लसन को हम एक मिक्स्चर में दार के पीस लेंगे अब इन तीनों का पेस्ट हम दुबारा ओयल में आट करेंगे और इसको हम दो से तीन मिनद के लिए पकाएंगे इसमें अब हम नमक, मिर्च और हलदी आट करेंगे और इसको पान से छे मिनद पकाएंगे अब हम इसमें एके करके हमारे कौफते याद करेंगे और इनको हम दर्मियानी आज़ पर पकाएंगे और सारे कौफते रखने के बाद हम इस पर ढखकन दें के इसको ढामतेंगे और चार से पांच मिन बाद हम इसके साइट एके करके चमच के साइट बदल देंगे इसमें आपने जोर जोर से चमच नहीं चलाना वनना कौफते तूट जाएंगे पांच से दस मिन के बाद आप अपने कौफतों में चमच चला सकते हैं अब हम इस में वन टेबल स्पून अधराग याट करेंगे हाफ टेबल स्पून जीरा और सब समिर्चे और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह भून लेंगे 15 से 20 मिनित तक कुफतो को हमें 15 से 20 मिनित तक पका लिया है अब हम इसमें वन ग्लास पानी यार्ट करेंगे हमारे कोफते अब तैयार हैं, इसमें अब हम सबस्थन्य और गरम शौना एड़ करेंगे हमारे मज़िदार से कोफते तियार हैं, अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक करें, शेर करें और सबस्क्राइब करें अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, आला हाफिश